करें।
माध्यम से जरूर पहुंचे। को एक को एक कॉन्ट्रैक्ट साइन हुआ अगस्ता वेस्ट की 26 नवंबर 2012 को इसकी जानकारी दी कि इटली में जो तहकीकात हो रही है उसके अंदर इंडिया के साथ जो कॉन्ट्रैक्ट हुआ है उसकी भी तहकीकात हो रही है। एक प्रिलिमिनरी ए के एंटनी साहब जो उस समय रक्षा मंत्री थे, उन्होंने दिसंबर 9 2013 को अपने स्टार्ड क्वेश्चन 55 के माध्यम से उन्होंने सबको बताया कि और 18 और लोगों के ऊपर डील, उनको मैं कोट कर रहा हूं, yes corruption has taken place in the helicopter deal and bribes have been taken. इसमें आपको जानकारी है कि इसके ऊपर इंक्वायरी चल रही है। खास तौर से 2014 में क्रिश्चियन मिशेल के जो नोट्स हैं जो उन्होंने अलग-अलग लोगों को भेजे हैं, उससे बहुत सी जानकारी मिलती है कि सोनिया गांधी और उनके जो नजदीकी लोग हैं उनको टारगेट करिए और उनको टारगेट करके ये हमारी डील सैंक्शन होगी, हमारी डील थ्रू होगी। और उसमें फिर इस प्रकार से अलग-अलग चार भागों में पॉलिटिशियंस उसमें लिखा है और एपी एक एब्रीविएशन है, उसके अंदर कितने पैसे उनको पे कर गया है कि कंक्लूसिव, कंक्लूसिव तरीके से लिखा गया है कि kickbacks were paid to defence officials, bureaucrats, politicians और हार पर है। में जो उन्होंने बातें बताई और फिर राजीव सक्सेना जो एक और जो अक्यूज्ड है उनसे जो पूछताछ करी गई, वो लगातार अगस्ता वेस्टलैंड को पूरी तरह से मदद कर रहे हैं by intervention through prime minister's office and defence minister, elite जो पार्टी के वरिष्ठ नेता हैं उनके द्वारा। और केवल प्रधानमंत्री नहीं, फाइनेंस मिनिस्टर और डिफेंस मिनिस्टर के ऊपर भी दबाव बनाया जा रहा है। दो स्ट्रीम्स हैं पेमेंट के। एक स्ट्रीम है जो गीडो हेशके एक मिडलमैन है, वो इस अगस्ता वेस्टलैंड कंपनी के अंदर ही काम करते हैं। और दूसरे जो, जो धारा है पेमेंट का वो है मिशेल, क्रिश्चियन मिशेल। और उसमें वो साफ शब्द लिखते हैं, बात करते हैं उस पार्टी के अंदर एक इटालियन लेडी के बेटे की बात करते हैं, तो कौन सी पार्टी की बात हो रही होगी। और उसमें वो फैमिली है, फैमिली एफ ए एम जो लिखा है वो फैमिली है। और टोटल जो पेमेंट होना है वो 700 करोड़ रुपए पेमेंट होना है।
अब जब भी कांग्रेस का नाम आता है करने के लिए और दूसरी तरफ जिन लोगों को सत्ता की जिम्मेदारी दी जाती है वो सेना को इक्विप करने की जगह घोटालों के जो डील करते हैं वो घोटालों के सोच विचार करके करते हैं। जहां जीप घोटाला, बोफोर्स घोटाला, टाटा ट्रक घोटाला, स्कॉर्पियन पनडुब्बी घोटाला से अब अगस्ता वेस्टलैंड घोटाला, इस सारे के सारे घोटाला का मैंने आपको सामने विवरण दिया। अभी कल रवि शास्त्री करने का मकसद था कि कांग्रेस नेताओं का नाम ही मिली है वहां से। इस चुप्पी का मतलब जिसके अंदर इटली में भी तहकीकात और भारत के अंदर भी जो तय कि कांग्रेस इसके ऊपर चुप्पी तोड़े और देश को जवाब दे। धन्यवाद। इस तरह से एक इससे पहले भी अगस्ता वेस्टलैंड का नाम आया था। राजीव गांधी जी जब प्रधानमंत्री थे उस समय 20 वेस्टलैंड हेलीकॉप्टर खरीदे गए थे। एक हेलीकॉप्टर का क्रैश हुआ, उसके बाद एक इन्वेस्टिगेशन हुई और इस इन्वेस्टिगेशन के बाद 19 हेलीकॉप्टर जो पवन हंस के पास थे वेस्टलैंड के, उनको सबको ग्राउंडेड कर दिया गया। तो ये पहली बार नहीं है, ये बार बार हुआ है और एक ही परिवार के इशारे पर हुआ है। और इसलिए जरूरी है कि आज
Sir, कल जो press conference हुआ, Minister who does not on the Twitter response of mine.
देखिए, इसमें जरूरी बात यह है कि जिससे सवाल जवाब हो रहे थे वो विटनेस बयान में जिस जिस लोगों के नाम आए हैं, अब तहकीकात यह हो रही है कि उन लोगों के साथ कौन कौन कनेक्टेड था, उन लोगों के ऊपर आशीर्वाद किन किन लोगों का था। यह बहुत गहरी इन्वेस्टिगेशन होती है जिसमें एक देश नहीं दूसरा देश भी इन्वॉल्व होता है, उस दूसरे देश की कंपनियां इन्वॉल्व होती हैं। आप सब पढ़े लिखे हैं, मुझे यकीन है आपने पढ़ा होगा कितनी वेब ऑफ कंपनीज है। एक दो कंपनीज नहीं, इन्होंने सौ दो सौ कंपनीज बना रखी हैं, उसके उनके माध्यम से पेमेंट एक से दूसरे से तीसरे से चौथे से हो रहा है। पेमेंट्स को छुपाने की कोशिश करी गई है ताकि असलियत तक, असली विकार इस बात पर बिल्कुल अडिग है कि देश का पैसा देशवासियों के लिए है। रक्षा में सौदे, कहीं पे भी सौदे नहीं हो सकते। आज जो सौदे हो रहे हैं, जो डील्स हो रही हैं, वो सरकार टू सरकार हो रही है, गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट डील्स हो रही हैं। ये जितने भी घोटाले हुए इसके अंदर या उस परिवार के साथ जुड़े हुए जो राजनीतिक लोग हैं उन सबको फायदा मिले।
Sir, uh, sir, uh, you have also raised questions on the Congress party joining the Gupkar Alliance, and they should come out clearly on their stand on whether they are with the restoration of Article 370 or the other things. Now we know for a fact that now the lead cent- uh, the uh, local leadership of the Congress.
Uh, Congress party has spoken to Times Now and they are saying that they, yes, they are for the restoration of Article 370. Mehbooba Mufti says that she won't hold the Tiranga. Now PDP uh, leader Naeem Akhtar, uh, while uh, taking jibe of Donald Trump, said that if he would have uh, said Bharat Mata Ki Jai, then he would have neutralized all the disaster. Now, first mocking uh, uh, the Tiranga and now mocking Bharat Mata Ki Jai, not coming out clearly.
पार्टियाँ परिवारवाद को बढ़ाती हैं, वो देश को कैसे बढ़ा सकती हैं? उनका एक ही लक्ष्य हो सकता है, अपने परिवार को आगे बढ़ाना। आपने बात करी जम्मू और कश्मीर की, वहाँ पे वहाँ के लोगों को, वहाँ के रहने वाले जो मुख्यमंत्री बने, जो कुछ परिवारवादी पार्टियाँ हैं, उनको भरपूर मौका मिला। व्यवस्था बिगड़ती गई, चालीस हजार से ज्यादा वहाँ लोग मारे जा चुके हैं, देश के सैनिक अपना खून बहा चुके हैं, पाकिस्तान अभी भी कश्मीर के ऊपर अपना क्लेम बढ़ाता जा रहा है, लोकतंत्र वहाँ गांव-गांव तक नहीं पहुँचा, और उसके बावजूद भी ये परिवारवाद वाले पार्टी 370 को वापस लाना चाहते हैं, जहाँ पूरा देश एक मुखर होकर कह रहा है कि 370 हटा, बिल्कुल सही हटा। एक नई, नया राजनीतिक युग है, एक नई तरीके से जम्मू को, कश्मीर को और लद्दाख को देश के मेनलैंड के साथ मुख्य धारा में जोड़ने की लोकतांत्रिक कोशिश हो रही है। उसको जो जो रिजेक्ट करते हैं, भारत उन सबको रिजेक्ट करता है।
सर
नीरज।
हाँ सर, पश्चिम बंगाल में आप लोग की तैयारी है कि अगले साल सत्ता में वापसी करें और टीएमसी को हराकर, लेकिन दूसरी तरफ कांग्रेस पार्टी और लेफ्ट भी दोनों साथ मिलकर लड़ने की तैयारी में कि टीएमसी को बेदखल कर आप लोग की जगह वो सत्ता में है, क्या कहेंगे?
ये देश का सौभाग्य है कि आज ऐसा राजनीतिक युग आया है कि कांग्रेस और लेफ्ट अब एक विचारधारा में जुड़ते जा रहे हैं। केरल के अंदर जो लेफ्ट वाले कार्यकर्ता हैं वो प्रश्न करते हैं कि हमारा कांग्रेस के साथ मिलाप कैसे हो सकता है। वहीं पश्चिम बंगाल में क्योंकि राजनीति उनको सिर्फ पर्सनल एम्बिशन, अपना स्वार्थ ही नजर आ रहा है, इस कारण से आज लेफ्ट और कांग्रेस एक तरह से एक साथ लड़ना चाहते हैं। और इसको मैं देश का सौभाग्य कहता हूँ, क्योंकि जब समुद्र मंथन होता है तो उसमें से ये भी बिल्कुल बात स्पष्ट है कि, और सब लोग जानते हैं, मैं मीडिया वालों से जब, मित्रों से जब बात करता हूँ,
आज भी बंगाल में हत्या हुई है एक कार्यकर्ता।
मैं मीडिया के अपने मित्रों से जब बात करता हूँ, सब ये कहते हैं कि बिहार का चुनाव तो हो गया, और सब जानते हैं कि उसी समय एक विदेश, विदेशी राज्य में भी एक चुनाव हो रहा था, लेकिन बिहार का चुनाव, हमारे देश का चुनाव पूरे नॉन वायलेंट तरीके से हुआ, जो कि पूरे विश्व के लिए एक उदाहरण है। लेकिन आप सब जानते हैं कि अगला चुनाव जो होने वाला है बंगाल के अंदर, उसके अंदर हत्याएँ काफी पहले से शुरू हो चुकी हैं। हत्या हुई है, BJP के कार्यकर्ता को वहाँ उसका कत्ल कर दिया गया है।
ये लोकतंत्र के लिए बहुत शर्मनाक बात है। और आपके माध्यम से मैं चाहूंगा कि देश जागरूक हो इस बात से भी कि किसी चुनाव के अंदर और किसी विचारधारा को रोकने के लिए व्यक्तियों की, कार्यकर्ताओं की हत्या ये भारत की जनता स्वीकार नहीं करेगी। आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद इस प्रेस वार्ता में शामिल होने के लिए। Thank you. अब वो अलग से बात कर लेंगे अब राजस्थान। Thank you.
Your Excellency Rashtrapati Putin, Your Excellency.